नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
रामायण एक्टर अरुण गोविल कई सालों से इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री का एक अहम हिस्सा रहे हैं। दिग्गज एक्टर को रामानंद सागर की रामायण में भगवान राम का किरदार निभाने के लिए जाना जाता है। फिलहाल वो अपकमिंग फिल्म OMG 2 की रिलीज को लेकर चर्चा में हैं, जिसके जरिए उन्होंने लंबे समय के बाद पर्दे पर वापसी की है। फिल्म में एक्टर एक स्कूल प्रिंसिपल का किरदार निभाते नजर आएंगे। इस बीच मीडिया को दिए इंटरव्यू में अरुण ने धार्मिक मान्यताओं पर बनने वाली फिल्मों के बारे में बात की। इस तरह की फिल्मों को लेकर उन्होंने अपने विचार बताए। बातचीत के दौरान अरुण ने धार्मिक मान्यताओं पर फिल्में बनाने को लेकर सिनेमाई स्वतंत्रता पर अपनी राय रखी। उन्होंने कहा, यह हर धर्म के लिए बहुत संवेदनशील मुद्दा है। मेरे मुताबिक फिल्म मेकर्स और मीडिया को ऐसा कोई काम नहीं करना चाहिए जिससे लोगों की भावनाओं को ठेस पहुंचे, जो किसी भी धर्म पर विश्वास करते हैं। अरुण ने आगे कहा, भगवान का आकार और रूप भले ही अलग हो सकता है। हम भगवान राम या भगवान कृष्ण को मानते हैं या हम भगवान शिव को मान सकते हैं, लेकिन वो सभी भगवान हैं। इसलिए किसी को भी इतनी आज़ादी नहीं मिलनी चाहिए कि हमारी भावनाएं आहत हो जाए। बनाने के लिए और भी बहुत सी चीजें हैं, वह बनाइए, ऐसी चीजें ही क्यों बनानी है। अरुण ने आखिरी में कहा, अगर आप इस तरह की फिल्म बना भी रहे हैं तो इसे ठीक तरह से बनाएं, मर्यादा में रहकर बनाएं, किसी को भी चोट नहीं पहुंचनी चाहिए। ये वाकई बेहद सेंसिटिव मुद्दा है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।